जी हाँ फ्रेंड हम आज बात करने जा रहे हैं जो कि अभी मूभी ठीटर में लगी है और जिस मूभी का नाम है सरकस और हम आज इसका रिव्यू करते हैं क्या ये बॉक्स अप इस पर एक हीट मूभी सावित होगी या एक व्लॉक मूभी आगे थावित होगी का प्रोडक्सन किया है और वह इसके प्रड्यूसर है तो चलिए और इसके बारे में जानने की पुछिस करते हैं तो जो यह अभी थेटर में जैसी लगी है इस प्राइडी को लगी है तो इसकी जो बॉक्स और इसमें जो उपनिक रही है बहुत ही कम रही है और लगवग यह 115 से लेके 20 कोड़ तक किये मुवी इसके में बजट इसका है और इसका जो सुरू में भजदे जो इसका ओपनिक रहा है तो पूर रहा है और साथ से लेके 8 कोड़ तक इसने पेरे दिन कमाए और दूसरे दिन के आपर अगर जो देखे जाएं तो चार-पांच कोड़ वे तो लिए तो अब आगे देखने वाली बात है किया अपना बजट निकाल पाइगी या नहीं निकाल पाइगी तो अब क्योंकि देखने कर दोबिए और बहुत जादा है और कहींना कहीं आफ़तार जो मुवी है उसका इस पर बहुत इंपक्ट पड़ गया है और जिससे कि अब देखते हैं सनिवार और इतवार का क्या इसमें हो रहता है क्या क्लेक्शन रहते हैं वो तो भी आगे पता लगे था तो एक तो यह वो सकता है इसका रिजन अफ़तार वी वो दूसरी इसकी जो कि कहानी है इस्टोरी है वो बहुत ही घिजी पिटी है और जिस तरह से मुवी का होता एक दो सींग के लावब कोई ज्यादा कुछ मिसेश है नहीं इसमें और रंबीर सिंग जो कि एक मुवी के लिए तरह स रहे है वह कोई ज्यादा मुवी में कमाल करनी पाए और बरुद जर्मा ने भी ठीक आकाउं किया हुए और इसके साथ जॉनी लिवर यह भी क्रिजब हो सकता है और लोग इसे देखना भी चाहें क्योंकि यह मुवी वैसे तो एक कौमी मुवी है तो पांच में से इसको दो अंग दिये जा सकते हैं दो रेटिंग दी जा सकते हैं तो आप लोग जाए तो दोस्तों इसी तरह की मीडियो देखने के लिए हमारे चनल पर सब्सक्ता करें, लाइक करें पर सिया करना भी बना भूलेगा